सबसे पहले जब हम, अ, कोई भी gaussian elimination या गॉस जॉर्डन एलिमिनेशन का मेथड जो है उसे अप्लाई करते हैं, अ, तो हमें कुछ चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। वो कौन सी चीज़ें, पहले उनके बारे में मैं डिस्कस करता हूँ and then we will move further. We need to think about few, uh, few important points before going into Gaussian elimination या हमारे पास जो दूसरे मेथड होते हैं उसमें जो हमारे row operations हैं वो किस तरीके से काम आते हैं, हमें उन्हें देखना पड़ता है कि row operations कौन-कौन से हैं और वो किस तरीके से हमारे काम आ सकते हैं। अब there are many rows operation, जिसमें से कुछ परमिसेबल रोज ऑपरेशन होते हैं, कुछ नॉन परमिसेबल रोज ऑपरेशन होते हैं। तो परमिसेबल का मतलब ये होता है कि वो वाले ऑपरेशंस जो हम कर सकते हैं, जो हम परफॉर्म कर सकते हैं on different kind of analysis. से फॉर एग्जांपल मैं रेड पॉइंटर यहाँ पे यूज़ करूँगा। Gaussian elimination के अंदर जब हम रोज़ को फॉर एग्जांपल अपर या लोअर ट्रायंगल जब भी हमने बनानी होती है तो हम ज़ीरो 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 इन तीनों को ज़ीरो करना होता है हमने। तो हमें किस चीज़ों का ख्याल रखना है। परमिसेबल ऑपरेशन ये है कि या तो आप रोज़ को स्वैप कर सकते हैं, ठीक है, या आप मल्टीप्लाई करते हैं रो को विद अ स्केलर जो नॉन ज़ीरो होता है, ये दूसरा परमिसेबल ऑपरेशन है। या आप क्या करते हैं, add a multiple of one row और अनदर टू अनदर, सॉरी, सही है। तो आप एक रो के मल्टीपल को दूसरे में ऐड करते हैं, यानी कि हमारे पास तीन रोज हैं, एक ये है, एक ये है, एक ये है। तो हम क्या करते हैं बेसिकली, हम या तो इस रो को इसके साथ स्वैप कर देंगे, पहला काम, ठीक है। सेकंड ये हो सकता है कि जो हमारे पास ये वाली एक रो है इसको किसी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। या ये हो सकता है कि हम एक रो को दूसरी रो के साथ ऐड कर दें, यानी कि adding a multiple of one row to another. Multiple क्या होता है कि आपके पास, आपको पता है ना, फैक्टर एंड मल्टीपल हमने स्टार्ट में पढ़े थे, उनका कोई मल्टीपल हम ऐड कर देते हैं। ये तीन परमिसेबल ऑपरेशंस होते हैं, ठीक है। इसके अलावा कुछ नॉन परमिसेबल या नॉट परमिसेबल ऑपरेशंस भी होते हैं जो हम नहीं कर सकते। से फॉर एग्जांपल हम मल्टीप्लाई और एडिंग रोज विद कॉलम्स नहीं कर सकते, यानी कि रोज़ को कॉलम्स के साथ हम ऐड नहीं कर सकते। सेकंड जो हमारा ऑपरेशन होता है रोज़ ऑपरेशन जो हम नहीं कर सकते, that is multiplying a row by zero. Zero से किसी रो को मल्टीप्लाई कर ही नहीं सकते, ठीक है। हम एक रो को ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, यानी कि ये एक रो है, हम ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, और रो को कॉलम के साथ भी नहीं मल्टीप्लाई कर सकते। Then changing the number of rows और कॉलम्स, मतलब हम रोज़ और कॉलम्स के नंबर्स को चेंज नहीं कर सकते, ठीक है, ये एक चीज़ होगी। फिर हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट की पर्पसेस भी होते हैं जो हमने यूज़ करने हैं। अब ये तीन चीज़ें जो हैं ये आपने माइंड में रखनी है, क्योंकि कल जब मैं लेक्चर दे रहा था उस वक्त लेक्चर के दौरान मैंने जो, जो हमारे पास रो थी फॉर एग्जांपल 2 3 0 Zero one two one three minus two, इस तरीके से अगर कोई रोज़ थी तो मैंने क्या किया था, इसको डायरेक्टली टू माइनस टू कर दिया था, which was a wrong operation, ठीक है। और वो अनइंटेंशनली, अ, उसको दिखाने के लिए, आपको समझाने के लिए मैंने कर दिया था। ये रॉन्ग ऑपरेशन था, but on the other side the purpose was कि आपने इसको ज़ीरो करना है। मेरे माइंड में ये था कि आपको सिर्फ ये समझा रहा हूँ कि ज़ीरो करना है। सो, लेकिन कुछ लोगों की कन्फ्यूजन थी कि रो ऑपरेशन आप गलत अप्लाई कर रहे हैं। So just to be clarifying that thing, ये मैंने आपको ये जो चीज़ बताई है इसको माइंड में रखिएगा, ठीक है। परमिसिबल row operations और जो row operations नहीं परमिसिबल होते। इसके अलावा हमारे पास ये मैंने पिछले लाइव स्ट्रीम के कमेंट सेक्शन में भी लिख दिया है कि हम जो है रो ऑपरेशन जो भी हमारे पास आते हैं उनके अंदर काफ़ी तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। For example swapping, multiplying a scalar and adding और subtracting multiple of one row to another. यही काम कर सकते हैं, बाकी और काम हम नहीं कर सकते। तो ये मैंने कमेंट सेक्शन के अंदर भी आपको दे दिया ये वाली इन्फॉर्मेशन, और मैंने ये वाला कमेंट जो है वो पिछले लाइव स्ट्रीम के नीचे पिन भी कर दिया। ऑन दी अदर साइड मैंने सेम चीज़ जो है आपको codanics का जो मेरा लेक्चर है लास्ट वाला उसके एंड पे भी पेस्ट कर दिया। If you know and if you go to the page of Codanics, मैं आपके सामने स्क्रीन शेयर करता हूँ। आप codanics डॉट कॉम पे अगर जाते हैं, codanics डॉट कॉम पे जाते ही आपके पास कोर्सेज आएंगे। कोर्सेज पे क्लिक करते ही आपके पास ये 6 मंथ्स का कोर्स आएगा। 6 मंथ्स के कोर्स पे क्लिक करते ही सबसे नीचे जाएंगे आप तो आपके पास ये linear algebra सॉल्विंग इक्वेशन, इसके अंदर मैंने Gaussian elimination method के अंदर यहाँ पे जस्ट अ मिनट नीचे आप गौर करें तो यहाँ पे मैंने इन चीज़ों को ऐड कर दिया है, इंपॉर्टेंट थिंग्स टू नो, ठीक है। तो ये मैंने ऑलरेडी ऐड कर दिया पिछले दिन के लेक्चर के अंदर। तो ये चीज़ें आपके सामने इस वजह से मैं बार दोबारा बता रहा हूँ ताकि आपको ये क्लियर हो जाए। होपफुली आपको ये जो इशू है ये क्लियर हो गया होगा और आपको ये समझ आ गई होगी कि किस तरीके से हम रो के ऑपरेशंस जो हैं वो परफॉर्म करते हैं, ठीक है।